नमस्ति दोस्तों आप सभी का मेरे कुकिंग चनल में सौगत है, तो आज मैं बनानी वाली हूँ थंडऑी की रेसिपी, इतना आसान रेसिपी में बतानी वाली फ्रेंज अगर एक बार आप इसको देख लेंगे न तो आप इसी रेसिपी से थंडऑी बनाएंगे और बार बार अगर एक लिटर के आप 10 लिटर भी अगर बनाएंगे ठंड़ाई तो भी आपको हाड नहीं लगेगा अगर आपका फैमली बड़ा है आप इसको बहुत ही आसानी से बना करके रेडिक कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं वीडियो कौन तक देखेगा वीडियो पसंद आगा त कि आपके पहले ले लिया है वन-फिप्टी ग्राम मैंने ले लिया है बादाम अपने सामान को कम ज्यादा अपने हिसाब से खड़ सकते हैं अब इसको मिक्षर के जार में पीश करके बारिक अधिम ने लेती हूं इसको एकदम बारिक पीशना है इसमें दाना बिलकुल ही द बैक्सर के जार में मैं यहां ले लिए हूँ, 100 g मैंने ले लिए हैं खर्भूजे का बेज, अब इसको भी अच्छे से बारिक पीस करके ले लेने का हैं यहां मैंने ले लिया है उसी मेजर्मेंट से मैंने ले लिया है काज हूँ अगर आप सामान ज्यादा डालना चाहते हैं तो अपनी हिसाब से डाल सकते हैं यह भी मैंने बारिक पीश करके ले लिया है इसी तरह से सारे सामान को पीश करके बारिक ले लेने का है सौफ भी मेने ले लिया है उसी मेजर्मेंट से वन और हाफ ले लिया है सौफ को मैं अलग से ही इसको पहले चाल करके ले लेती हूं इसको चालना जरूरी रहता है कि इसमें छोटा-छोटा दाना दाना रहता है तो इसको चाल करके हम इस तरह से सारा अच्छे से नीचे जो ब तो आप देख सकते हैं जो यह है दाना दाना यह अच्छे से पीसके नहीं होता है इन पीस आता नहीं है अच्छे से तो क्या है अभी मैं इसको किसी और चीज में खाने मैंने में यूज करूंगी हो चुका है अब मैंने यह ले लिया है अब 100 गाम मैंने ले लिया यहां काली मिर्च का दाना अब इसको भी मैं बारिक पीस करके अच्छे से ले लेती हूं यह आप काली मिर्च भी मैंने पीस awareness के लहां यह राल कमेश्यकों ङलोन संदाने क्मेश्यक्राप की सplast not the environment Room आप मैंने यहां यहां ले लिया है चीनी चीनी को का यहां कमेश्यक्षी यह लहा जी हमेश्यक्त चीनी भी मैनने पीस करके लेया है बीसको एक यार टाइट कंटिणर में आप पीस करके, टोर करके रख सकते हैं जब आपको ज़ूआत पड़े आप मात्रह के साब से चीनि को डाल सकते हैं मैद billion यहां से समान को फीश करके लिया है अब मैंने एक लिया 찾ा पतीला पतीली में स्टीक ग्लास से थोड़ा चिली 2-0 डूर करें कि यहीं अभी मैं समान डालूगा इसमें एक बड़े चमफ से डाल दिया है वाधा आभा चमफ देख पर्डर लीजिए और काजु का प्रडर और एक चमफ ऐ डाल दियां द है सॉफ का प्रडर और चमफ दें डाल दियां काली मिर्च पारडर सारे शामान को मैंने डाल दिया है अब उसारा शेम फटिर लटियों चीनी आप के मात्रा हिसाब चीनी डाली है मैंने एक चंबस ले लिया है भर πεर चीनी अंच्छे से इसको मिला करके ले proportional । आपके पास यह तो इसको 1-2 भंटे में रेडी हो जाएगा तो आप पीने से पहले एक दो खंटे पहले पानी या दूद में जो आपके पास रहे इसको इस तरह से भीगा करके रख लिए ताकि जब आपको ज़रुत पड़े ति अच्छे से घुल के रेडी हो जाए तब उसमें आप दूद का मात्रा बढ़ा करक तो आप आप देख सकते हैं मैंने सारा इस तरह से घुल करके ले लिया है अब इसको थोड़ा से मैं और दूद डालूँगी दो ग्लास छोटे ग्लास से इसको पहले अच्छे से मिला करके ले लेने का है अब यहां मैं उसी ग्लास से दो ग्लास और दूद डालूँगी दूद डालने के बाद इसको अच्छे से थोड़ा मैं चला करके ले लेती हूँ इसको अच्छे से चलाने के बाद मैं इसको थोड़े टाइम के लिए ढख करके रेश्ट करने के लिए रख देती हूँ कि इसको थोड़ा टाइक ले में रख जिती हूँ अब यहां मैंने जो सारा मसाला पीश करके रखा है ठंडाई का आप चाहे तो इसे सारा जो अलग-अलग है एक ही में मिला करके टाइट कंटेनर में रख चकते हैं या तो अलग-अलग भी रख सकते हैं तो मैंने यहां इसको तो इस तरह से ले लिया है तिस करके रिखिए मैं इसको एक ही में सारा मिक्स कर दूँगी और जब मुझे जवरत पड़ेगा तो मैं इसको यूज करूँगी तो आपके उपर है अगर आप इसको अलग-अलग रखना चाहे तो अलग-अलग भी रख सकते हैं एक साथ भी मिला करके ले लेती हूँ शारा इस तरह से मिला करके सारा एक ही में ले लेती हूँ यह मैंने इसको मिला करके ले लिया है अब इसको एक मैं डब्बे में भर करके तारा रख दूँगी कि और आप कोई भी डबा रहे उसकर बहर करके रख hack सकते तब ज़रुत पढ़े आप इसको आप डॉल करके यूज कर सकते हैं लेकिन मैंने सौफ और काली मिर्ष ऐ Half जब मुझे जड़ुतपडेगा में सौफ काली मिर्ष ऑ पडर को मातरा की साब से डॉल करकर रेडी कर दूँगी, एक में नहीं मिलाओंगी, तो आपके उपर है, आप इसको चाहें तो एक लिटर दूद में चार चम्मच आप ड्राइफ फ्रूट का पाउडर डाले, और एक चम्मच आप सौफ और एक चोथाई चम्मच आप इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल सकते ह अपने मात्रा किसाब से आप सामान डाल सकते हैं, इसी चम्मच से बड़े चम्मच से आप चार चम्मच आप एक लिटर दूद में आप डालेंगे, तो आपका बहुत अच्छा ठंडाई दम परफेक्ट बनके तैयार होगा, और सौफ और काली मिर्च आप अपने मात्रा कि ले लेती हूं, तो आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा टाइम के लिए इसको रख दिया था, अभी अच्छे से पूरा घूल चुका है, इसको मैं थोड़ा सा चला करके ले लेती हूं, तो आप देख सकते हैं, इतना अच्छे से घूल चुका है, मिक्स हो चुका है पूरा ड मेहमान भी आपकी तारीप करेंगे अक्होंस हो जाएंगी पुछेंगे कैसे बनाया अभी मैंने यहां लिया था गुलाब का पंखोडी अगर आप ताजय गुलाब ले तो ताजय गुलाब का भी ले सकते हैं तो आपके पास जो भी रहेगा आप इसमें डाल सकते हैं बहुत ही अच्छा लगता है देखने में अखा भी सकते हैं खाने में भी बहुत ही टेश्टी लगता है तो आप भी जरूर इस तरह से ठंड़ाई बनाईएगा फ्रेंस भोली पर आप जब इच्छा हो तब आप बना सकते हैं यह ठंड़ाई के साथ ठंड़ा भी रखता है शरीर में और हेल्दी भी रहता है कि अनहल्दी रहे सब हेल्दी सामान रहता है इसमें मारे शरीर के लिए फायदे मंदी रहता है तो आप जरूर बनाएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा यांकि मेरी यह ठंड़ाई की रेश्पी आपको कैसी लगी एक लीटर के आप दस लीटर भी आप बनाएंगे न तो भी आपको हाड नहीं लगेगा इदा मासानी से बनाके आप इस तरह से इस्ट्रिक से रेडी कर सकते हैं कर आपकी फैमली बड़ आपको नाटिफिकेशन मिल सकें तो आप भी जरूर बनाएगा और मेरी आइस की रेश्पी अपनी फैमली और फ्रेंज सर्कल में जरूर सेयर करिएगा तो वीडियो को आन तक देखने के धन्यवाद मिलते ने इस वीडियो में तब तक लिए बाई रजय चूँ है कि लेखन देखने करना क्षाम है रिर हम चाना करिछेशने कर दो आपके क्को आपके चाएगा